विल्कम बैक टो कोडर एक सगंगी ताया एक बार फिस स्वागत है आपका हाइबरनेट विज जे पीए की समेजिंग से कंप्लेट से कोर्स में और लास्ट वीडियो में हमने अनोटिक्शन्स देखे और प्रॉक्षी का देखा की किस तरीके से प्रॉक्षी और प्रॉक्षी जो है वो काम करता है लेजी लोडिंग कैसे करवाते हैं यह सब चीजे देखिए हमने इस वीडियो में हम बात करेंगे आगे जनेरेटर्स की यह वीडियो जो है वो जनेरेटर्स का होने वाला है ठीक है जनेरेटर्स जो होते हैं हाइबरनेट में जे पीए में और जो आपक कुछ important चीजों के बारे में बताना चाहूंगा जैसे surrogate key होता है और natural key होता है I think आपको already पता होगा but still एक बार में बता देता हूं जिनने नहीं पता उनको key के बारे में ठीक है कुछ important key columns के बारे में जैसे होता है candidate key ठीक है candidate key column अब आप यह समझे कि candidate key column हम किसे कहते हैं तो database table में है न हम तो column in the database table whose value जिसका value कैसा हो whose value is unique and can be used to and can be used to access the record okay और row from the database table is called candidate key column उसको क्या बोलते है candidate key column okay अब देखे एक्जामपल okay एक्जामपल समझेगा अब हमने कहा example में किसी person person table है ठीक है उसमें आपका आधार नंबर ओके आधार नंबर हो गया आपका fine यह सब क्या है आधार नंबर हो गया pen number हो गया इसका value क्या कैसा रहेगा unique रहेगा ठीक है तो for example हम एक काम करते हैं लेते कि एक हमारे पास table है ठीक है कैसा table है person का ठीक है person यह क्या है database table है okay और student whatever you can take student employee जो भी आपको यूज करने का मपने ठीक है यह हमारा database का table है अब इस database table में आपके पास बहुत सारे क्या है इस database table में आपके पास क्या है आपके पास है column तो माल लेते है student का आधार नंबर है ठीक है और क्या है और आपके पास हो गया DOB date of birth ठीक है और क्या हो गया आपके पास DOB date of birth पैन नंबर ठीक है student का और क्या है हो सकता आपका registration नंबर है ना यह unique होगा और क्या हो सकता है और आपके पास details में है नेम है ना आपके पास है batch ओके batch enrolled वाला जो भी है है ना course ओके और चले फिलाल इतना ही ठीक है इतना है हमारे पास अब आप खुद सोचिए candidate की column हम किसको कह रहे हैं तो candidate की हमारा वो होता है column का मतलब एक column हो जाता है तो जब आप की बनाते है candidate की जब आप बनाते हैं किसी database में किसी table के लिए तो वह एक column बन के ही मतलब आपको बहले ही ना दीखता है और आप उसको चक करेंगे अचले तो वह column में ही रहता है इसलिए उसका नाम पढ़ी है candidate की column तो आप candidate key जो value हुआ वही हो गया candidate की और candidate की column को मतलब एक column होगा जहां पर हम key को रख देंगे तो candidate की column हो गया simple सी चीज है तो confused ना होगे तो candidate की हम किसको बोलेंगे इसमें से आप खुद सोचिए इसमें से candidate की कौन होगा candidate की के बारे में क्या कहा जा रहा है कि the column in the database table जो value is unique and can be used to access the record हमने कहा कि भाई ऐसी value जो unique हो तो unique तो इसमें आधार number हो सकता है pen number हो सकता है registration number हो सकता है बाकी DOB किसी person का match कर सकता है name match कर सकता है batch match कर सकता है right विल्कुल simple as it is तो अब हमने कहा यह जो अधार number है यह unique है और इससे अगर हम access करेंगे तो सिर्फ एक ही student आएगा तो इसलिए क्या हो गया candidate की बात समझ में आई क्या DOB candidate की होगा नहीं क्योंकि यह unique नहीं हो सकता है यह match कर सकता है ना किसी भी एक दूसरे का मतब स्टूडेंट का ठीक है पैन नंबर इस पैन नंबर कैन बी वाट candidate की यस और नो बास ना रजिस्ट्रेशन नंबर इस रेज नंबर इस आल्सो वाट इस आल्सो कंडिडेट की क्या बात यह समझ में आ रही है कंडिडेट की यह भी क्या हो सकता है सिंपल वेरी सिंपल कंडिडेट की बाकी यह सब तो यूनिक है नहीं और जब यूनिक ही नहीं है तो हम इसको एक्सेस करने के लिए यूजी नहीं करेंगे क्योंकि माल लिजी अंकित नाम से दो नेम है और अगर अपने अंकित से एक्स डालिए जो अधार नंबर डालेंगे जिसका मैचिंग होगा उससे ही का आएगा pen नंबर डालेंगे रिश्ट्रस नंबर डालेंगे तो उस तरीके से ठीक है तो candidate की क्या बोलते हैं कि वैसा की जिसकी value जो है बहुत unique हो आपके database table में और उससे कोई record को access किया जा सके आपके database table स very simple to understand it now let's move to natural key column what do you mean by natural key natural key column अब यह भी candidate key ही होता है थोड़ा से देखेगा इसमें क्या होता है the candidate key है ना natural key यह क्या होता है यह भी candidate key ही है okay the candidate key column which is having okay which is having outside business meaning okay the candidate key column which is having outside business meaning and can be used and can be used to identify the record okay in the database table okay identify the record in the database table and outside the database software and outside the database software which called natural key column समझेगा अब यह natural key column क्या हो सकता है इसमें से हमने यह कहा कि candidate key तो सबसे पहले इसमें से हम candidate की select कर लेंगे है ना बताब यूनीक होना चाहिए और उससे record access होना चाहिए तो अधार number है pen number registration number है अब आप मेरी बात ज्यान समझेए the candidate key column which is having outside business meaning outside का मतलब in the project outside मतलब outside of your database table okay मतलब आपके project में ठीक है inside your project having outside business meaning या बाहर ही real time real life में भी है ना and can be used to identify the record in database table and outside the database software is called natural key column very simple very simple जैसे आपका voter id card हो गया हना voter id number हो गया या pan number हो गया सब क्या आ जाएंगे आपके ठीक है pan number यह क्या हो गया पताएए अगर आपके पास voter id number है तो वो ठीक है और क्या हो गया passport number यह सब क्या होते है real time use होता है ना बाहर में तो having outside business meaning मतलब जिससे सर्विस आपको मिल रहा वो business meaning मतलब समझे रहे थाना business meaning मतलब जिससे सर्विस मिल रहा हो आपको ठीक है business layer service layer ओके जिसको जिसकी यूज करके आप कुछ काम कर सके कुछ business कर सके कोई यह क्या हो गाए और ट्व और फोल्स एसे हो गे तो यह क्या हो गया है यह निचुरल की हो गया ठीक है और जाम जीस को रखके जाएंगे हो प्टिल्षा की समझ गया अब एक बात बताईए आपके प्रॉजेक्ट में आपको यह आपको इंप्लिकेशन यूज कर रहे हैं तो वैल्यू थीज वैल्यूज नेचुरल की वैल्यूज नेचुरल की वैल्यूज are expected from are expected from end users क्योंकि ये तो उनका data है न, user का data है programmer का data नहीं है pen number की programmer डालेगा user का नहीं, voter ID number voter ID जिसके पास है वो डालेगा pen number जिसके पास pen number है वो डालेगा passport number जिसके पास passport है वो डालेगा adhar number जिसके पास अधार है वो डालेगा तो end users तो natural key की जो value होती है वो कहां से expect करी जाती है कौन देगा तो natural key values are expected from the end users end users वाले देंगे क्या बात समझ में आगे very simple to understand this right yes or no now the next is surrogate key column okay surrogate अब यह क्यों पढ़ा रहा हूँ आपको तुरत आगे समझ में आगा कि मैंने क्यों पढ़ाया पहले आपको क्यों बताया यह सरोगेट की कॉलम भी क्या होता है कंडिडेट की ही होता है ओके दा कंडिडेट की कॉलम ओके हुज वैल्यूज दज नॉट हैब एनी बिजनस मीनिंग एन्ड जनेरेटेड जनेरेटेड बाई दा अंडरलाइंग अंडरलाइंग मतलब जो यूज हो रहा है आपके प्रोजेक्ट में ठीक है जनेरेटेड बाई दा अंडरलाइंग या जो प्रोजेक्ट हैप का हो है ना अंडरलाइंग अप्लिकेशन अप्लिकेशन या प्राजेक्ट और और डेटाबेस सौफ्ट्वेर और डीबी सौफ्ट्वेर डाइनामिकली मतलब खुद से जो जन्रेट हो गया वो इसकाल्ड अब बताता हूं क्यों इसकाल्ड सरोगेट की कॉलम देखें एक्जाम्पल एक्जाम्पल समझें यहां पर क्या क्या हो सकता है वरी सिंपल वरी सिंपल जैसे सीक्वेंस होता है है ना सिक्वेंस इन ओर एकल डीवी कॉमा आउटो इनक्रीमेंट इन आउटो इनक्रीमेंट कॉलम इन SQL MySQL आप कह सकते हैं MySQL और Generators भी क्या होते हैं Generators Generators values in Hibernate जो Generator होता है आपका यह सब क्या हो गए Surrogate की column में आएंगे क्योंकि अब मेरी बात ध्यान समझेगा and etc अगर कुछ है तो ठीक है देखिए यह भी candidate की ही है लेकिन अब candidate की जो है हमारा वो unique की होता है जैसे कि हमने बताया table में unique की होता है और उसको record को access करने के लिए use करते हैं तो भाई surrogate की एक ऐसा candidate की एक ऐसा unique की होगा जिसको हम access करेंगे जिससे हम record को access कर रहे होंगे identify कर रहे होंगे पर उसका business meaning outside नहीं हो ध्यान से समझेगा यह surrogate की क्यों जरूर है है ना हमने कहा कि भाई ऐसा ऐसा कुछ होता होगा क्या हाँ भाई sequence और एकल ठीक आउटर increment ID जो देंगे हम अपने table में वो 1,2,3,4 ऐसे करके देंगे रैंडम कोई भी देंगे वो ID उससे क्या होगा बाहर यूज नहीं होगा ठीक है अभी इसका limitation आपको समझ में आएगा तो candidate आपको यह जो है surrogate की कॉलम समझ में आजागा देखिए मैं पढ़ा रहा हूं क्या पढ़ाता हूं बताता हूं यह आपे अभी तुरत आपको समझ में आजागा पांस बीनिट में यह क्या है limitations यह समझ है समझ में आजागा of taking natural key column as as primary key column देखिए आपको primary की बनाना है आपके table में primary की सही तो आप data fetch data insert वागेरा जो भी आपको करना होता primary key column का यूज होता है न ठीक है बहुत अच्छा तो यहां से हम एक काम करते है limitation of taking natural key column as primary key column आखिर problem क्या है natural key जो unique key अगर हम उसको यूज कर ले अपने primary key के लिए तो क्या यूज हो जाएगा तो बहुत ही बढ़ियां यह चीज हैं समझ यह कि सबसे पहले तो natural key क्या देखिए आपकी candidate की which is having outside business तो जो pan number है voter ID number है passport number है यह सब क्या होता है values बहुत बढ़े बढ़े होता है right values are lengthy है ना lengthy पहले तो यह values होता है okay so it will take it will take more memory and it will take सबसे पहले तो इसको memory जादे चाहिए okay next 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 what we have is what we have is here इसका value का बाहरी दुनिया में कुछ ने कुछ meaning होता है आपके project में आप बाहर इसका use होता है since the values are having any business meaning business meaning so if they changed okay if they are changed because of any region because of any region outside the world then then it is difficult it is difficult it is difficult to change the values inside the database table okay via java application this is very costly thing costly in the sense time and it is tough you change then where it is there you have to change there you have to change manually you have to change now 12 digits okay now indian government made it you have to change you have to change how much you have to change how much you have to change your time your database software use server cost your time you have to change okay plus memory extra outside business meaning if you select primary key column primary key in your app then what natural key is not natural key meaning pan number registration registration number you have to change primary key column select keep this okay now third thing is they are expected from natural key column they are expected from end users okay so if end user not then what happens if end user data have no pin number now pin number required primary primary is no pin number important when you have to find user has gone they are expected मतलब आपका customer तो बन नहीं सकता आपका service तो यूजर कर नहीं सकता आपके आपको they are expected from end users and if if due to any region due to any region okay user fails to user fails to give the inform give the data give the value and then then kya ho जाएगा बहुत simple है if user fails to give the value then record insert नहीं होगा record insertion will be failed or most of the times okay most of the times you as a business will loss loss as customer okay right loss a customer तो यह क्या है limitations है क्या समझ में यह problem है तो surrogate की column क्या है एक ऐसा candidate की है जिसका बाहरी दुनिया में business meaning ही नहीं है भाईया जब बाहरी दुनिया में business meaning ही नहीं है तो सरकार उसको कुछ चेंज करे ना करे आधार चेंज करे की पैंज करे उससे तुमको मतलब ही नहीं है तो आपके application में आपने एक column ही बना दिया ID का और उसमें खुद generate करा दिया कुछ extra कुछ ऐसा system लगा दिया कि भाई वह automatic generate होके उसमें सेब होके चला जाए कुछ text रख दिया या कुछ भी एक ऐसा unique का लिए कुछ रख दिया तो से यूनिक चीज रख दिया उससे क्या होता है उससे क्या हो रहा राइं अपका data निखल सकता है data इंसेर्ट सक्ता है चीज़ डेटा को आपका एकसे कर सकते हो identify कर सकते हो record को तो से ऐसे ID है या ऐसे values है उसको आपका project आपके application में system लिखना पड़ता है code लिखना पड़ता है logic लिखना पड़ता है कि खुदी generate कर दे या database software भी बहुत बार generate कर देता है तो dynamically मतलब खुदी से automatic runtime पर और इसी को क्या बोलता है surrogate key column मतलब ऐसा unique key होगा जिसका बाहरी दुनिया जो कोई मतलब लेना देना नहीं है वो सिर्फ आपका एक data को access करने के लिए record को access करने के लिए record को identify करने के लिए आपके database table में use होगा तो उस key column को क्या बोलेंगे surrogate key column क्या बात समझ में आ गई तो अब advantages क्या है very simple अब advantages यह है दो बड़े advantages है है ना यहां सम्क्या लिख सकते है advantages of taking surrogate key column as primary key column अब इसका यूज आपका बहुत बहुतर मिल जाएगा है ना की इसका यूज देखिये है बहुत अच्छा यूज है first values does not values do not have any business meaning so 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 they are now no not dependent outside the world okay outside the world so and and if we want to change it further which is no more required okay then it will be easy to do this है ना मतलब आप अगर एक बार value set होई गया कुछ unique सा तो आप उसको change करेंगे ही नी वह required ही नी होगा और अगर कभी ऐसी जरूरत पड़ेगा ही change करने की तो आसान है क्योंकि आप बाहर वाला चीज तो आपको वह लेना दिना है नहीं अंदर आप इसे भी change कर लो कहां भी change कर लो उसे easy रहता है समझ रहो अब यह जो क्या है यह value खुदी generate होगा है ना मैंने क्या कहा surrogate key column are generated by the project application or the database software तो आपको अब user को टेंसल नेनी की जरूरत नहीं है कि यहां पर कोई value दो यह खुदी आ जाएगा खुदी generate हो जाएगा yes or no right so it is not expected by the end user okay it is not expected by the end user so यहां पर क्या कर सकते है it will be generated by the application or database software dynamically simple so आपका end user के पास data है कि नहीं है यह सब टेंसल लेने की जरूरत ही नहीं है ठीक है तो record insertion जो है वो सब अराम से हो जाएगा आप उसको टेंसल लेने की जरूरत नहीं कि मेरे पास कोई unique value होनी चाहिए खोदी generate करेगा आपका application आपको यह नहीं करना होगा and now what is the most recommended way most recommended way note very important very important note always take always take always take surrogate key column as primary key column क्या बात समझ में आ गई always take surrogate key column as primary key column कभी भी primary key हम बनाएंगे तो surrogate key को बनाएंगे natural key को नहीं बनाएंगे समझ में आ गया तो candidate की एक ऐसा column होता है जिससे जो unique होता है जिसकी value ठीक है candidate की होती है ऐसी value होती है database table में यूनिक होती है जिससे की आप database में record अपना identify या गेट कर सको जैसे यहां पर कि देखिए एक student table मान लेते है उसमे अधार नमबर डियो भी आप डाट कर सकते हैं बिलकुल तो candidate को बोल सकते है पन पर को राड में रिल्टिए हो ड्यक्ते इसके कर सकते हैं उसके आउटसाइड में मतलब बाहरी दुनिया में इसका मिनिंग होगा रियल टाइम में ठीक है तो जैसे पैन नंबर वोटर आईडी पासपोट इसका माल लेते हैं कुछ सिच्वेशन चेंज हो गया कुछ पॉलिसी चेंज हो गई और आप उसमें कुछ चेंज जा गया तो अब यह आप चेंज करो गया अगर इसको प्राइमरी के ल जो ऐसा candidate की होता है जिसका आप बाहरी दुनिया से को लेना देना ही नहीं कोई business meaning नहीं होता बाहर दुनिया में तो आप यह जो code अब यह जो candidate की जो होता इसकी value कहां से आएगी इसका तो बाहरी दुनिया से कुछ लेना देना है नहीं तो user के पास तो इसका data होगा नहीं तो यह खुद से आपका application जो आप बना रहे हो जो code कर रहे हो वही generate कर देगा या आपका database software में इतनी capability रहती है कि वह generate कर दे कुछ unique values और उस values को आप वह insert कर दो ठीक है तो surrogate की हो गया तो sequence, generator, auto increment, generator's value in hibernate यह सब क्या होते हैं यह सब surrogate की column की examples हो गया आपके, surrogate की examples हो गया तो limitations of taking natural key आपको बताई दिया क्या दिक्कत होगी, बाहर में अगर कुछ change होता है तो अब internally आपको change करना में दिक्कत आ जाएगा, है ना ओपर से अगर database मतलब अगर आउपर से आपना computer आपको system जो है आपका code logic जो जनरेट करके दे रहा एक बार जनरेट हो गया वो सायद ही कभी change होगा और नहीं change होता है, ठीक है, 99.99% मतलब 0.001% कोई exceptional case होगा जहां पर primary key को change किया जाता होगा किसी application में किसी बड़े company में है ना, otherwise नहीं है, ठीक है, तो it is not expected by the end user को इसको expect करना है नहीं, आपका generate जो होता ही है, value, application या database software से dynamically की हो जाएगा, आप खुश रही है, simple सी चीज़ है, तो primary की column हमें साख किसको बनाना चाहिए, surrogate की column को, I think अब आप इसको समझ गया होंगे कि क्या बोलते है, surrogate की क्या होता है, primary की क्या होता है, candidate की या सब, primary की बगएर तो आपको पता ही होगा है ना, चली, आगे बढ़ते हैं, अब हम पढ़ेंगे generators, है न तो देखे, generators बहुत ही आसान topic है, बहुत हीज़ी है, बहुत हीज़ी है, बहुत सारे लोग आपको बहुत कुछ बता रहे होगे, यह है, वो है, आपने इधर-इधर आर्टिकल्स में पढ़ा होगा, या साइध आपको लग रहा होगा कि tough है, बहुत आसान है generators, अब ही generators है न, चलो भाई, समझ में आ रहा होगा तो भाई, लाइक कर देना यार, और कमेंट करके बताओ, कैसा चल रहा है, सब पढ़ाई लिखाए आपका, बिलकुल बताईए, देखिए, हमें क्या पढ़ना है, generators, बहुत अच्छा topic है, बहुत important topic है, और मैं क्या बताओ, बहुत ज़्यादा important topic है, इसको छोड़ना नहीं है, ठीक है, generators in hibernate, generators in hibernate, यह बहुत ही बढ़िया topic है, थोड़ा सा अराम से patiently समझेंगे, समझ में आ जाएगा, देखिए, बहुत simple सी चीज है, generator से क्या होता है, सबसे पहले मैं यहाँ पर database table बना लेता हूँ, ठीक है, अब database table में यहाँ मालनेते, this is your database table, अब आप खुद समझें कि database table जो है आपका, ठीक है, इस database table में कुछ records होते हैं, राइट, यहाँ पर कुछ records होते हैं, और id, मतलब primary की, name, dob, और मालनेते आधार number, ठीक है, यह आपका है, id, यह कॉलम है, जो है id सिर्फ, ठीक है, यह id है, name, dob, ठीक है, pan number, चली, registration number, whatever you can say, यह कुछ कॉलम से, अब देखिए, यह जो id है, जिस id की बात में करना हो, this is what, this is primary की की कॉलम, yes or no, this is primary की कॉलम, this id is what, this is nothing but primary, okay, pk, pk means primary की, now this pk is what, nothing but, it will be used to, it is used to, insert, it is used to, basically it is used to access, or identify, the record, very simple, तो primary की जो है, जब एक नया record आएगा, इस database table में, student db table, db table, ठीक है, अब student database table है, इस record में, अगर कोई, आया, let's say, 1001, name, amitdov, okay, for example, okay, some, some pan number, whatever it is, okay, now see, अब, next job, आपका, एक और record आया, माल लेते हैं, एक और किसी student ने register किया, आपके website पे, तो, अब ये जो id है, क्या ये manually बार-बार generate होगा, आप खुद सोचिए, क्या आप id generate करोगे, manually, बैठ करके, या आपका user डालेगा id, ऐसा तो नहीं है, ये id से, आप database access, मतलब database में record को access कर सकते हो, अपने project में फिर उसको आगे use कर सकते हो, जो access किया आपने record, ये सब काम कर सकते हो, तो ये जो id होती है, ठीक है, row on, okay, some value will be there, okay, यहाँ पे कुछ value है, ठीक है, for example, तो ये जो बार-बार आपका record id generate करना है, ये काम किसका रहेगा, generators का, भाई, generators का, आप manually नहीं दोगे, क्या समझ में आ रहा है, ये manually आप नहीं दोगे, आपका जो student entity है, उसमें जो id की value है, जो आप set कर रहे थे, ठीक है, ये real time project में, आपको manually नहीं करना होता है, set, जब भी आप एक नया record save करोगे, तो dynamically, run time पर dynamically, खुद से automatically generate हो जाएगा, id और वो generate हो करके वहाँ save हो जाएगा, तो भाईया, ये id generate जब होगा, तो कोई ना कोई region से हो रहा होगा, कुछ तो ऐसा service होगा, कुछ तो ऐसा object होगा, जो generate कर रहा होगा, खुद कैसे हो जाएगा, जादू थोड़ी चल रहा है, coding चल रहा है, programming चल रहा है, logic चल रहा है, जिससे कि ये id जो है primary की, खुद ही generate हो जाए, और वहाँ जाकर आपना save हो जाए id, उस id के साथ, record, तो ये case से आएगा, कहां से आएगा, ये generator के concept से आएगा, समझ में आपको hibernate की, क्या क्या, इसमें हम कर सकते हैं, और क्या तरीका से आएगा, क्या बात समंझ में हाई, तो generators कुछ नहीं होता, generator in hibernate, जाना क्या होता है, अब समझे, so generators in hibernate means what, generator होता है एक algorithm, कुछ नहीं है, very simple, very simple, हम ऐसे कर सकते हैं, कि Generators are just simple algorithms okay are algorithms or you can say different algorithms different algorithms different algorithms given by Hibernate and JPA Hibernate bhi hai JPA bhi data hai and JPA by using which by using by using which you can you can generate generate the values of kiska value values of id property id property in the entity class for what for the id value or you can say for the primary key column value primary key column value of the database table you can understand what is written record value generate id property id property no yes or no boss yes or no boss yes or no boss tell me tell me tell me tell me generators are just different algorithms कुछ ने कुछ अलगॉरितम्स लिखा हुआ अपने से ठीक है आपको इसको यूज कर ले ना कि इसको कैसे कर सकते है तो यह जो entity है यह यह जो आपका id है ठीक है अभी आप इसका setter बना रहे हो क्योंकि खुद आप set कर रहे हो yes or no खुद set करोगे ठीक है तो get वाला है ठीक है यह get वाला code है इसमें हम वह चेक कर रहे थे ना पढ़ा रहा था आपको कब मैं proxy में पढ़ाया था यह उसका project है ठीक है तो proxy के लिए खेर यहां पर देखे तो यह जो id property है आपने get id और set id इसको set लिख करके call कर रहा है right अब भाईया आप खुझ सोचिए कि यह जो id हमारा है ठीक है add the rate id यह id इसकी value क्या हो जाएगी dynamically खुद से generate हो जाएगा और खुद से जब इसका value generate हो गया तो आपको manually set करने जुरूत नहीं पड़ा यही तो हमको करना था तो कैसे करेंगे तो generator के वज़ज़ generator क्या है क्या होगा उसमें कुछ ने कुछ algorithm लिखा हुआ होगा कुछ concept लिखा हुआ होगा कि भाई कुछ logic लिखा हुआ होगा कि ऐसे ऐसे अपने से generate कर लेना है और यह simple सी है यूज हो जाएगा तो generators are just different algorithm given by hibernate and jpa by using which you can generate the values of id property in the entity class for what किसके लिए तो भाई जब यह id property generate होती है id property की value किसके लिए होती है तो primary column of your database table किसके लिए यूज होता है primary column of your database table इसी के लिए तो यूज होता है तो simple तो है कितना असान generator समझना है ना अब आप खुद सोचिए generator जो है वो क्या होगा indirectly है ना indirectly अब यह खुद generate होगा कैसा value generate होगा indirectly it is taking surrogate की column as primary की column surrogate की जिसका बाहरी दुनिया से कोई मतलब लेना देना नहीं है है ना तो यह क्या हो जाएगा surrogate की column and and this primary की column value will be inserted dynamically without any business meaning without having any business meaning तो कोई issue है नहीं है ना हो गया simple सा तो यह आपका है generators क्या समझ में आ गया खोदी से generate कर देगा now let's see कि यह जो generators हैं आपको hibernate में तरीके के generator पढ़ने ठीक है तीन तरीके के होते तो दो तरीके के हैं बढ़ चलिए एक तरीका आप ऐसे कह सकते हैं कि three types of generators in hibernate अब यह three types of generators क्या-क्या है पहला ऐसे generators होंगे देखिए hibernate framework के specification में लिखा गया है JPA में JPA वालों ने कुछ concept दिया होगा बिलकुल दिया है तो सबसे पहले तो एक generator है जो hibernate ने अपना दिया hibernate native generators hibernate native generators hibernate supplied generators कुछ भी बोले hibernate native मतलब अपना उसका hibernate supplied generators हो गए ठीक है specific to specific to only hibernate framework है ना सिर्फ hibernate framework के पास okay जैसे for example for example आप देख लिजे अचा बात में बताता हूं for example हम ऐसे कर सकते हैं कि आप इसको कैसे configure कर सकते हैं कैसे use कर सकते हैं तो आप इसको use कर सकते हैं दो-तिन तरीकों से ठीक है यहां मैं लिख देता हूं दो-तिन तरीकों से use कर सकते हैं जैसे यहां अगर हम लिख दें तो using a symbol configuration file दूसरा using annotation driven configuration तीसरा इसका use आप कर सकते हैं बस यही है दो है ना and there are there are 12 12 12 hibernate supplied annotations ठीक है 12 hibernate supplied annotations है जो बताऊंगा मैं B next JPA generators अब यह JPA द्वारा दिये गए है ठीक है अब यह क्या होगा common to all JPA specified ORM frameworks हैना जो JPA frameworks में होंगे हैना तो JPA generators okay common होंगे यह सारे ORM frameworks के लिए जो JPA के अंतरग में मतलब JPA के specification में लिखे गया होंगे और इसमें एक annotation यूज होता है जिसका at the rate generated value तो यह generated value and other annotations ठीक है यह क्या है यह है आपके JPA generators समझ गया है अच्छा XML configuration file में कैसे हम यूज करते हैं तो XML configuration file में हम यूज करते हैं कुछ generator tag से generator tag okay कहा XML configuration file में okay annotation में जब आप आते हो ठीक है मतलब Hibernate का जब आपना यह यूज करते हो Hibernate का आपना वाला native supplied generators तो इसमें आप जब यूज करते हो तो add the rate generated लिख्या आता है ना generated value भी आता है add the rate generated भी आता है ठीक है generated value okay generated value Hibernate के भी है and और एक generic generator generic generator okay तो यह है इसका use करते हैं ठीक है बाकी C एक होता है custom generator जो आप खुद बना सकते हो ठीक है मतलब programmer बना सकता है तो custom generators यह पढ़ेंगे सबसे last में custom generators okay custom generators इसको यहां रखें ठीक है क्या बात समझ में आ रही है तो generator simple algorithm होते हैं जिससे की ID property की value generate होती है dynamically ठीक है और बहुत easy concept है समझ गये न यह वाली ID property की value हम easily generate करा रहे होंगे generator की मज़त से तो generators आपके तीन तरह के हो गया Hibernate में Hibernate के द्वारा जो अपना Hibernate का है उनका generator फिर JPS applied annotations यह annotations गोलता हूँ generators and custom generators right तो Hibernate supplied generators को कैसे यूज कर सकते है by using XML configuration and by using annotations JPA generators आप generated value में यूज कर सकते है custom generators फिर होते हैं तो यह हो गया आपके generators तीन तरीके के अब देखिए Hibernate supplied generators जो होते हैं वो कितने Hibernate supplied generators हैं चरब वो देख लीजे Hibernate supplied generators मैंने क्या बोला कि यह बारह हैं लगबग नंबर में है ना लगबग क्या यह बारह ही है और आप स्काउंट करते रहें देखिए एक होई assigned ठीक है Increment यह सब कॉमा यह से लगा देते हैं काम करते हैं assigned Increment ठीक है Identity एक होता है Sequence एक होता है High Low एक होता है Sequence Ilo ठीक है Sequence नी पढ़ते हैं Sequence Ilo एक होता है Native एक होता है Foreign एक होता है Select एक होता है uid, एक होता है uid, okay, uid, okay, एक होता है sequence, identity, ठीक है, कितने हो गया है, हो गया हो, एक, दो, तीन, चार, पांच, छेस, साथ, आठ, नो, दस, क्यारा, बार हो गया ना, बारा, तो यह क्या है, है हईबर नेट सप्लाइट जनेडर थे बात समझ में आ transcend यह वाला जनेरेटर आपका ही हो रहा है आप सथा नहीं को लिए तो अब टाक हम कोई र जनेरेटर में कर रहें तो यह तो यह लेकर सब्सक्रीकी को एक रहा है इस यह जो हाई-लो है यह वाला ठीक है यह हाई लोको हटा दिया गया था वाई removed from hibernate 5.x वरसन से इसको हटा दिया गया है किसको हाई लोको क्या बात समझ में आ रहा है तो इतना तक हमने समझ लिया ठीक है अब इतना सारा generators है तो किसी भी generator को यूज नहीं कर लेना है कहीं भी क्या बात समझ में आ रही है किसी भी generator को कभी भी यूज नहीं कर लेना है सबका अपना अपना plus minus है सबको अपने जगह पर यूज करना है और one of the most important thing ठीक है ऐसे ही हाग बंद करके कोई भी generator आप यहां से चूज किये और यूज कर लिए पता चला database capable नहीं है आपके generator को यूज करवाने का ठीक है मतलब generator से supplied जो जो भी आपका generator का logic है उसको उससे generate कराने का तो उसके पास capacity नहीं है तो ऐसा होता है ऐसा नहीं कि 12 के 12 generators database support कर रहे हैं ऐसा भी तो होना चाहिए कि यह generator जो logic यूज कर रहा है database support करना चाहिए उसका logic से कि वह generate करा दे तो यह database software पर भी depend करता है कि कोई generator हो सकता है वहां support ना करे mysql में support ना करे तो postgreSQL में कर लेगा तो oracle में support ना करे मतलब database software है ना तो उनमे features होंगे ना अपने features होंगे अपने अपने इंटर companies ने उनको लिखा होगा तो हो सकता है उसमें से एक दू generator support ना करे तो ऐसा ही कोई उठा करके use नहीं कर लेना है तो हमेशा generator जब भी आप use करें अपने project में तो यह देख कर करें कि कौनसा मेरे लिए best है और कौनसा मेरा database software support कर रहा है नहीं कि हम कोई चूज कर रहा है और database support ही नहीं कर और हम परिसान है तो यह होता है ऐसा अप्धियान रखेंगे कोई भी generator कहीं भी नहीं उच कर लेना है किसी भी database software के साथ पहले यह देखना है कि कौनसा generator हमारे पास database software support कर रहा है हमाल लिजे कि 12 में से 10 generator support कर रहा हमारा database अब 10 में से जो मेरा best है मेरे project के लिए वो चूज करेंगे क्या बात समझ में आया आयना चाहिए भी है ना तो यहां से हम लिखते हैं कि while choosing आना while choosing generators while choosing any generator for your project है ना please make sure क्या make sure करना है please make sure क्या make sure करना है दो बातों का ध्यान रखना है ए पहला बात the value and length of the generator जो generate होगा ना generator generated value generated id value is compatible with your id property in the entity class जो आप id property उसी के लिए तो generator का value generate करा रहा है simple सी चीज है तो जो id property की value है ऐसा नहीं हो कि आप id property में long रखे हैं और जो generator आप यूज करते हैं वह string आपको generate करके दे रहा है तो compatibility नहीं होगी तो यह दो चीज का धियान रखना है एक यह चीज पहला कि जो वैसा generator हम choose करेंगे जो हमें क्या करना है जो हमारे id property के सथ compatible हो ठीक है next जो सबसी important चीज है की अंडरलाइंग डेटाबेस हैना software अंडरलाइंग डेटाबेस software must be समझेगा must be supporting the generator related concept okay must be supporting the generator related concept ऐसा नहीं है कि कहीं पर भी कोई भी generator हो सकता है 10 12 में से 10 यह आपका डेटाबेस software support कर रहा हो और आपने वही दो यूज करने का सोचाओ जो नहीं support कर रहा हो फिर आप परिसान हो जाएंगे यह चीज होती है तो जब भी आप कोई generator यूज करें तो make sure कर लें कि भाई मेरा डेटाबेस उस generator concept को support करता है हां करता है चलो भाई next क्या यूज करना है कि क्या हमारा id property जो हमारे entity class में है यह इसकी value से compatible है जो generate होगा पिलकुल है अगर है तो अब हम आगे procedure करेंगे कि हां भाईया यह generator हमारा done है क्या बात समझ में आ गई ओके तो हमने यह समझ लिया कि किस तरीके से या कौन से ऐसे points है जिसको हमें ध्यान में रखते हुए generator को हम choose करेंगे अपने project के लिए hibernate framework जब हम use कर रहे होंगे अपने project में तब अब देखिए एक और important चीज जो मुझे आपको बतानी है आपको जानना चाहिए वो है increment generator अगर मैं ऐसे search करूँ तो देखिए आपको एक आपको एक अगर आप यहां पर देखें तो ओर जी डॉट हाइबर नेट डॉट इड इस package में एक class है increment generator है ना और अगर आप यहां से increment के जगह change कर दे assigned generator तो आप देखें assigned org.hibernate.id एक यहां भी आपको जो package के अंदर एक class देख रहा है assigned इसका मतलब कहीं ने कहीं क्या सारे generator जो है हमारे hibernate में वो कुछ ना कुछ मतलब एक object बनता होगा क्या उनका है ना class से तो object बनता होगा ना ऐसा ही कुछ हो रहा होगा फिर identity generator डॉक्स है ना यह देखें फिर से आ गया org.hibernate.id class identity generator अब यह जो identity generator है यह .id करके class इसमें है all known implemented interfaces identifier generator यह एक ऐसा interface है जिसमें देखिये की all known implementing classes में क्या-क्या है uid generator assigned foreign generator guid generator identity generator increment generator ठीक है sequence generator sequence hilo generator sequence identity generator यहां से और भी है table hilo generator uid generator कहने का यह मतलब हुआ कि जो भी आपको hibernate में generators दीखते हैं या अभी तक हमने जो भी आपको generator के बारे में पढ़ाया है ना सारे generator क्या है हैं बताइए बया तो implementing classes है किसके इस interface के identifier generator interface के तो यहां मैं लिख देता हूँ note note this is very important thing all generators in hibernate is the implementing implementing or hibernate supplied all generators in hibernate मतलब की hibernate supplied only hibernate supplied generators are the implementing classes of of org dot hibernate dot id dot identifier identifier generator है ना identifier generator interface इसका क्या है सारा का सारा implementing class है very simple very simple now now हम इसको यूज कैसे करेंगे है ना है lot है so we generally configure by using generator tag generator tag in the hibernate configuration file in the hibernate.cfg.xml file under id tag. तो basically जो आपका generator use होगा वो कुछ इस प्रकार से यूज हो रहा होगा लेट से एक id है ओके नेम इकवल टू लेट से एस id ओके स्टूडेंट आईडी अब यहां से कॉलम आपका दे दिया गया है एना अस्टू अंडरस्कोर आईडी अब इसमें अगर आपको generator यूज करना है तो इसके अंदर क्या यूज करेंगे generator और लिख देंगे class कहां पर अब जो class आपको यूज करना है जो generator यूज करना उससे related class का नाम तो हमें यूज करना था क्या assigned है ना हमें यूज करना था क्या assigned तो हमें आपके क्या लिखेंगे org.fully qualified name hibernate.id.assigned इस तरीके से assigned ओके यहां पर generator close करेंगे id क्लोज करेंगे क्या बात समझ में आ रही है कुछ इस तरीके हम यूज कर रहे होंगे लेकिन बार बार यह इतना बड़ा नाम जो आपको लिखना पड़ रहा है है ना इसको हम sort में कुछ इस तरीके से लिख सकते हैं इसका sort and तरीका भी है कि आप fully qualified नाम न लिख करके सिर्फ और सिर्फ class equal to इसका sort नाम alias name लिखें है ना वह आपको hibernate के documentation में मिल जाएगा वह class equal to शिर्फ लिख देना है assigned जैसे आप लिख देंगे class equal to assigned वह किसको pick करेगा इसी class को अभी भी pick करेगा कोई issue नहीं है यहाँ ठीक है तो this is equivalent okay this is equivalent or you can say this is same not equivalent as well this is same okay is equal to this so this is sort name और alias name okay इसको क्या बोलते है sort name और alias name यह आपका sort name है या alias name है तो आप इस तरीके से किसी generator को यूज करना है ओके बासमझ में आ गई now one more important thing here one more important thing here यहाँ देखिए यह जो generator configure होता है ओके यह तो class है तो इसका object बनता होगा बिल्कुल इसका object बनता है तो इसका जो object बनता है वो कब बनता है note note during session factory configuration the object of generator class is configured or you can say is created okay is created is instantiated okay during session factory configuration okay during session factory creation you can write during session factory creation the object of generator class is instantiated यह important चीजह याद रखने वाली ठीक है जब metadata अपना बना कर गए जब वो session factory इसलिए तो बत बस यह कहते हैं इसलिए तो बोलते हैं भाई हैना क्या बोला तो मैं हाँ इसलिए तो बोलते हैं कि session factory जो है एक heavy आपका object है session factory is heavy object वाई because it contains many things many services inside it उसमें से generator एक उसका example है कि उसके अंदर आता है session factory में तो generator configure होता है अच्छा generator आप पहले configure करते हो मतलब configuration जो भी आप लिख रहे हो configuration file में वो तो session factory के बनने से पहले ही है ना तब तो उसके बाद वो बनाएगा session factory क्या चाहिए यह चीजी हुआ है तो मुझे यह करना है तो आपने entity class में यह generator लगा दिया है ना उसके entity उसके id में है ना उसके sorry यह जो id है यह mapping file में है ना यह mapping file में है ना I'm really sorry I'm really sorry यहां पर hibernate.configuration file नहीं यहां पर क्या आना चाहिए in the mapping file mapping file okay in hibernate mapping file mapping file में जो आप यह लगाओगे ठीक है सब कुछ metadata उसको मिलेगा ठीक किसको configuration को और फिर जाकरके वह configuration create होगा और जब आपका session factory create होगा तो session factory कैसे create होगा session factory के अंदर जो यह service है वह भी register हो जाएगा कौन सा generator वाला तो generator भी आपका जो generator का object है generator का creation है वह हो जाएगा और फिर session factory भी बन जाएगा on हो जाएगा क्या बात समझ में आ गए तो इसका यह चीजे बात समझ में आ रहा होगा किस तरीके से हम लोग इसको use कर सकते हैं अब देखिए assigned generator का use okay I am going to write code for assigned generator or you can say हम लोग पहला generator अपना पढ़ेंगे assigned generator what we have is the first generator what we have is assigned okay assigned generator अब देखिएगा समझेगा assigned generator बहुत तीजी है सबसे पहले तो यह एक default generator है this is this is default generator it is default generator if you are not assigning or if you are not configuring any generator then then there is one generator configured and that is assigned generator okay तो हाइवर्नेट में जो default generator है वो क्या है assigned generator है okay it makes the programmer or end user okay to set the id property value before calling session dot session dot save save method इसा कि नाम से पता चल रहा है आपको इस में value खुद डालना पड़ेगा यह इंड यूजर से expect किया जाता है इसका मतलब क्या हुआ मैंने क्या सिखाय था क्योंकि जो value user के पास रहेगा वो तो natural की बन जाएगा क्योंकि हो सकता उसका बाहरी वर्ल्ड में कुछ use हो और वो change हो सकता तो दिक्कत होगी तो हमने क्या आपको पढ़ाया था अभी है ना थोड़ी दिर पहले कि भाई आप आप प्राइमरी की उसको बनाएंगे जो सरोगेट की कॉलम है और सरोगेट की कॉलम क्या होता है जिसका बाहर कोई meaning ना हो जिसका outside world में कुछ real time use ना हो कोई business meaning ना हो ठीक है उससे सिर्फ और सिर्फ database access मतलब data basement जो table है उसमें से record access करने के लिए उसके record को identify करने के लिए उसकी जाता हो वैसे key को वैसे value को क्या कहते है सरोगेट की और natural key तो दिक्कत हो जाएगी उसका तो बाहर meaning होता है तो आप कुछ भी जैसे अधार number डालोगे तो अधार number user डालेगा तो डालना वहां पे अधार number insert करना खुद ही हम क्या कह रहे है कि it makes the programmer or end user to set the id property तो natural key column हो गया it makes the natural key column as primary key column है ना and it is expected it is expected है ना it is expected expected from the end user अब भाई this is not a good thing है ना so this is not recommended not recommended to use for production ready applications for production production ready applications तो आपके application जो production में जाने वाला है उसके लिए यूजिये ना कीजिये तो better है ना क्या करिये ही मत ठीक है highly recommended अब देखिए इट अलाउज इट अलाउज इट अलाउज इनी टाइप इनी टाइप ऑफ प्रोपर्टी आज आईडी प्रोपर्टी मतलब इन्ट इन्ट सॉट फ्लोट स्ट्रिंग इन्ट इस जो भी ठीक है कुछ जो भी आपको प्रोपर्टी डालना है यह आप डाल सकते हैं कोई सुनी इसमें ठीक है इट वर्क्स वीथ आल डेटाबेस सॉफ्ट्वेर्स सारे डेटाबेस सॉफ्ट्वेर्स के साथ यह सपोर्ट करता है तो यह तो डन है भाईया हैना यह तो डन होगया सिम्पल सी चीज